तो हेलो दोस्तों ABC कोचिंग यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आप लोग कैसे हैं आसा है कि आप लोग स्वस्थ और मस्थ होंगे और अपने बोर्ड इक्जाम के तैयारी हमारी यूटूब चैनल के माध्यम से जबर्दस तरीके से कर रहे होंगे दोस्तों आज की इस वीडियो में कक्षा एगरवी कोमर्स का एकांटसी सब्जैक्ट का मस्थ इंपोर्टन भी बिबियाई ऑप्जेक्टिव कोश्चन बताने वाला हूँ जो कि आपकी बोर्ड की परिक्षा में इस वीडियो में बताए गए कोश्चन में से कई सारे कोश्च कर जाने से पहले इसके कुछ निर्देश के बारे में जान लेते हैं तो देखें दोस्तों जैसे कि आप लोगों का उमार्सीट पर जो एक्जाम से लिया जाएगा उसमें आपको ध्यान देनी है कि आपका जो नाम है ठीक है आप अपना नाम रॉल कोड अनुकरमांक पंजय जो आपको जगह फर फिल करनी ही अच्छे सापको वहाँ पर भरना है साथे दोस्तों आप अपना पूरा नाम का जो हस्ताक्षर है उसे ओमार्सीट पर आप लोग अच्छे से करेंगे ठीक है बात करें आपके कोश्ण की तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि आपके जो कलपिक प्रसने पूशे जाएंगे जिसमें की सभी प्रसन आपनों को करना अनिवारी है और सभी प्रसन जो है एक अंक का होगा ठीक है और पठती एक प्रसन में जो है चार चार विकल्प आपनों को दिये जाएंगी इसमें जो है सबसी जो सही आमचर होगा उसको जो है प्रिक्षा ववन चोड़ते समय जो है आपको ओमार स्रीट को विक्षा को लोटा देनी है उसके बाद ही आप लोग परिक्षा ववन से निकलेंगे इन सबी बातों को आप लोग अच्छे से ध्यान पूर्वाक जो है अपने माइंड में खोस लिजेगा क्योंकि ऐसी गलती आ क्योंकि दोस्तों को लेखांकन सिध्धांतों का महत्व है तो इस कांच्छो जागा इन में से सभी क्योंकि दोस्तों लेखांकन सिध्धांतों में से जो है ये निवेसों के लिए लेखा पालों के लिए और अंक्छेकों के लिए ये सभी चीज़ आते हैं ठीक है तो इसलिए दोस्तों इसका जो अंसर होगा अगला सवाल है पाच्वा नंबर कि किस अवधारना के अनुसार व्यवसाय के स्वामी को व्यवसाय का लेंदार माना जाता है तो दोस्तों इस कांसर डागा उप्शन नमबर D इकाही की अवधारन ठीक है यानि की इंटिनी concept ठीक है उप्शन डागा आपका जो D है वो सही अंसर होगा इसको अच्छे से याद रखेंगे अगला कोशन है कि रोज नामचा में कितने कॉलम होते है तो इसकांसर डागा पांच कॉलम होते है अप्शन नमबर C अगला कोशन है कि लेंद देनों की संचिप्त वेक्या को कहते है तो उसको हम लोग कहते है असपश्टी करें अगला कोशन है कि रोडर बही के नगत खाने का सेस सदयव होता है तो सेस सदयव क्या होता है उसे हम लोग डेविट करते हैं आप लोगों को पता होगा आप लोगों को पता है ना कि डेविट काट ये इसी से चुड़ा हुआ नगत खाने को ही अम लोग डेवीड काते हैं ठीक है याद रखेंगे अगला कोशन है कि विक्राय बही में लिखा जाता है तो विक्राय बही में जो है माल का सभी उधार विक्राय को लिखा जाता है तो option number 10 का सही अंसर होगा अगला कोशन है कि पास्बुक का पास्बुक के ड लेनी है यहां पर question दिया है कि passbook के डेविट सेस का अर्थ होता है यानि कि डेविट balance as per case book means तो इसका अनुकुलन सेस ठीक है यानि कि इसको कहते है फॉर्बल balance तो option number आपका बी जो है सेयां सरोगा अगला question है कि जब ग्राहक माल लोटाता है तब उसे भेजा जाता है उसे क्या भेजा जाता है जमा पत्र भेजा जाता है यानि कि credit note भेजा जाता है जैसे कि दोस्तों मान किजिले आप अगर आप बैंक जगए है और बैंक में कुछ आप पैसे जमा कर रहे है तो उसको हम क्या कहते है उसको हम क्रेडिट करना कहते है यानि कि जमा करना और जब पूरी तरह से जमा हो जाता है तो बैंक के द्वारा जो है हमारी मोबाइल पर हमा अगला सवाल है कि 5,000 रुपिये का माल मुप्त में नमुना के तौर पर बाजार में वित्रित किया गया रोजाना मचा में परविष्ठ होगी तो दोस्तों इस कान सुझागा क्या होगा कि यह जो है न एडवाइजमेंट के लिए ठीक है एडवाइजमेंट के लिए जो है 5,000 हुआ उसका नमुना जो है बजार पर लाया गया पाँजार के तौर पर उसको कीमेत कितनी है तो वो एडवाइजमेंट कर रही है यानि कुसका परचार विसार कर रही है उसके पुरी तरह से हर तरब जो है उससे परचार किया जारत उसकी लागत बताई गई है कि 5,000 इसका याद कर ले जागा जितने भी चात एकॉंटिसी के हैं उन सभी को मैं आप लोगों से निवेदन करूँगा सभी कुशन को आप लोग जो अच्छे से निवेदन कर लेंगे अगला कुशन देखिए यहाँ पर दिया गया है तेरे नमबर कहता कि तलपट किस परकार की सुद्ध को धरसाता है तो दोस्तों उसको कहते हैं अंक गणीती है ठीक है ओप्सन नमबर आपका भी सही अंसरोगा अगला कुशन है कि तलपट है तो तलपट क्या है वह वीवरन है ठीक है ओप्सन नमबर आपका यह सही अंसरोगा अगला कुशन है कि राजन ने जो है 2900 की माल तो दोस्तों यह जो होगा क्या कि उसके हिसाब किताब में क्या है असुद्धिया है तो दोस्तों यहां पर क्या हो जाएगा इसका अप्शन नमबर बी जो है सेयंतर होगा हिसाब की असुद्धिया ठीक है अगला कुशन है कि हरास एक प्रक्रिया है तो हरास क्या है हरास आप पपता है नयानि करास की है, यानि कि question is a process of, यानि depression क्या होता है, संपतियों के लागत को उनके उपयोगी जीवन में बाटने का, तिक है other question is a process of, आजा क्वेशन के कारण मुल्य में कमी का क्याड़ है, तो दोस्तों इसकान शुजागा अप्सन नम्बर धी नव निर्मान एवं अविश्कार ठीक है अप्सन नम्बर धी इसको सही अच्छे से रख लिजेगा अगला कुशन है कि एक मसीन जो है बीस हजार में खरीदी गई और करमागत हरास विधी से बीस परतिसत वार्शिक की द करमागत हरास विधी से बीस परसेंट वार्शिक दर से हरास लगाया और तीसरे वर्श के अंत में उसकी संपति का मुल्य क्या होगा तो देखे दोस्तों यहां पे बीस बीस परसेंट करके यहां तो क्या हो जाए घट रहा है तो यह इसका आंसर होगा ना तो ऑप्सन इसको अच्छे से याद रखेंगे अगला कोर्शन है कि आयोजन है तो आयोजन क्या है आयोजन जो है एक परकार का लाव के ऊपर ऊपर परभार है ठीक है ओपसेंट बेस इसका पर सु Gaming और को अगला कोशन लिएन या अपर्याब्ञ परीण से पार्ति तो दोस्तों यह चो हो जाएगा आयगत प्रकाइप्ति ठीक है यानि कि revenue recept तो option अगला सवाल है केता है विनिमय पत्र एक प्रकार का लेक संसो होगा अगला कुछे है कि विनिमय बील में पत्रकार होते है तो इस अगला कुछे है कि नौटिंग वेव का भोगतन बिल का धारक द्वारा किया जाता है प्रन्तु इसे वसूल आ जाता है तो इस कांचल जागा option number B हो जागा स्वी कृतास चे यानि कि ड्रेवी से ठीक है option number आपका B सही आंच रोगा अगला question है यहाँ पर जरादिहान दिजेगा यह काफी BBI है इसको अच्छे साप लोग समझेंगे यहाँ पर दिया है कि A ने B पर एक बिल लिखा A ने B C को बेचाइन कर दिया यानि कि जो है A जो है B को बिल लिखा है और A ने जो है C को बेचाइन कर दिया और बिल का प्रयाप्ता होगा, तो दोस्तु किस पर होगा ये जो है C पर ही होगा तो ठीक है, option number आपका C सहयंच रोगा अब यहाँ पर ध्यान दीजे दोस्तु यह जो एक यहाँ पर column दिया गया है यह जो आप देख पार है कि यह जो एक सुचना का अधार बनाया गया है, दिया है नीचे गये दे, तलप तलपट की सुचनाओं के अधार पर प्रस्न संख्या 31 से 36 के लिए उतर दीजे तो आप यहाँ पर एक बार जो देख लिजे यह जो है तलपट का सुचना तयार किया गया है जिसमें पूंजी, राइतोई, रोकड, क्राई, विक्राई यह सबी चीजे यहाँ पर दी गई है अब इसका अंसर मैं यहाँ पर बताते जाओंगा तो देखे यहाँ पचिसवा नंबर का कोशन दिया गया है कहरा है कि सुध दिक्रे तो सुध दिक्रे नेट पर चेच क्या है तो नेट पर चेच आपको यहाँ पर देखकर आपको बताना है तो ठीक है, यहाँ पर देखकर आपको बताना है तो चली मैं इसका बताते जाओंगा तो यहाँ पर धियाँ दियाँ देजेगा अगला है यदि अंतीम रहिता 36,000 हो तो सकल लाब होगा तो यानि कि सकल लाब यहाँ पे पूशा गया है यानि कि प्रोफिट तो इसका अंशले का जाएगा इसका 10,000 और जुड़ेगा न क्योंकि यहाँ पे आप इसमें देखेंगे जो आपकी यहाँ पे जो है यह आलेक जो यहाँ पे दिया गया है इसमें आप अच्छे से धियान दिजेगा इसके अनुसार जो है तो उसका अंशले चाली सजार यानि 36,000 पहले था और इसका सकल लाब क्या हो जाएगा 10,000 और जुड़ेगा तो कितना हो जागा 46,000 रूपिये अगला कोशन है कि देन दारों यानि कि देन दारों पर 5% संचय बराबर क्या होगा तो वो हो जागा 2,000 रूपिये ठीक है चलिए अगला कोशन है कि उप्सार दिखिए उप्सरर पर जो है 48,000 रूपिये अगला कोशन को चले 31 नमर कोशन दिया गया है कि इन में से कौन चालू संपती है तो इसका अंश्रक दोस्तों इस में से सभी जो है ये चालू संपती है यानि कर रहीता हो गया यानि इस्टॉक हो गया विविद देवनार हो जागा डेबिट ओर हो जागा उसके बाद ये है पुर्वदत व्याव यानि कि प्रिपेड एक्सपेंस तो ये सभी जो है ये चालू संपती है तो याद रखेंगे उप्सन नमर डीस का साइंसर होगा अगला सवाल है कि यदि विक्रे मूल है चार लाक रूपिये और विक्रे लागत है तीन लाक दस जार रूपिये ततहा परीचालन व्य है साथ हजार रूपिये तो सकलेलाब होगा तो दोस्तों इसका अंसर हो जागा 90,000 रूपिये ओप्शन नमर बीस का सेंच रोगा इसका एक फर्मूला होता है इसका फर्मूला मैं आपको अच्छे से बता दूँगा ठीक कैसे इसका निकाला गया चलिए अगला कुछने के अंतीम खाते तयार किये जाते हैं तो इसका अंच रोगा लेखांकन अवधी के अंत में ऑप्सन नंबर बीस का सेंच रोगा अगला सवाले की करे किये गए माल पर धुलाई एवं भाड़ा को दिखाए जाता है तो इसका अंच जगा वेपार खाता में ठीक है ऑप्सन नंबर अज का सेंच रोगा ट्रैडिंग एकाउंट ठीक है इसको अच्छे से याद रखेंगे अगला कोशन है कि निम्न में कौन सा इंपूट उपकरण नहीं है तो मॉनिटर जो है एक इंपूट उपकरण नहीं है अप्सन नंबर बी अगला कोशन है इन में से कौन computer का मस्तिक्स कहलाता है तो यह दोस्तों CPU को जो है computer का दिमाग यानि की मस्तिक्स कहा जाता है अगला सवाल है कि कौन से दो अंक binary पदती में उप्योग होते है तो इस कांचल जागा 0-1 अगला question है लेखांकन पती वेदर में कौन सी विशेष्टाइं होनी चाहिए तो इस कांचल जागा उप्योगत सभी क्योंकि उपभोगता, सुदता और पूरता ये सभी जो है विशेष्टाइं होनी चाहिए इसलिए option number D जो है इसका सहींतर होगा अगला सवाल दिया गया है कि निम निम में से कौन DBMS का उपकरण है तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो हो जागा फाइलम मैनेजर और डाटा सब्दकोस ये दोनों यानि कि A और C दोनों हो जागा इसलिए दोस्तों इसका आंसर हो जागा option number D अगला question है कि SQL का पूरा नाम है इसक्यू एल का पूरा नाम है structure query language ठीक है तो option number A जो है इसका सही आंसर होगा इस वीडियम दोस्तों मैंने आपको 40 question बताए है 40 question आप लोगों को अच्छे से त्यार कर लेनी है और इससे आपके कई सारे question जो है board की परिक्षा में पूछे जाएंगे इसलिए दोस्तों exam से पहले इनको अच्छे से revision कर लेना और I hope दोस्तों इस वीडियो को आप लोग अच्छे से समझ गाए होंगे और अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें चैनल पर नया है चैनल को सस्क्राइब करने साथ बेल आकोन को प्रेश कर ले ताकि इसी परकार से आने वाली वीडियो को नोटिफिकेसन आप लोगों को मिल सके